हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज है तारीख 31 दिसंबर 2023, मतलब 2023 के साल की आखिरी रात है ये। कल की तारीख में सुबह 1 जनवरी को नया साल लग जाएगा, साल 2024। तो आप सभी को नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं, हैप्पी न्यू ईयर। और दोस्तों आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका 2023 का साल कैसा गया है, आपने कैसा प्रॉफिट कमाया है और ये साल पूरा कैसा रहा है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा साल भी काफ़ी अच्छा गया है और मेरी भी खूब यूट्यूब के अंदर भी काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस रही है। शेयर मार्केट के अंदर अच्छा इन्वेस्टमेंट हुआ है, म्यूचुअल फंड्स वगैरह के अंदर अच्छा इन्वेस्टमेंट हुआ है, अच्छा प्रॉफिट भी हमने कमाया है। हालांकि IPOs कम लगे हैं, बाकी क्या है कि मैंने शेयर्स लेने में कोई कमी नहीं रखी है। आप लोगों ने क्या किया कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब दोस्तों अभी मेन लाइन IPOs की अगर बात करें तो अभी कोई भी IPOs ओपन नहीं है, ठीक है। तो मैंने सोचा कि भाई अभी जो टाइम है हम SME IPOs का रिव्यू या डिटेल्स ले लें, क्योंकि अभी टाइम बचा हुआ भी है और काफ़ी ज़्यादा डिमांड भी आती है SME IPOs को लेकर के भाई SME IPOs का रिव्यू किया जाए। पर क्या है कि जब मेन लाइन IPOs ओपन होते हैं तब इतना टाइम नहीं मिल पाता है, भाई रिसर्च उसके अंदर सारा टाइम चला जाता है, मेन लाइन IPOs के अंदर पूरा दिन निकल जाता है। फिर क्या है कि एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिल पाता है SME IPOs के लिए। तो अब मैंने सोचा कि थोड़ा टाइम है तो हम SME IPOs का रिव्यू कर दें। तो अभी देखिए दो SME IPOs ओपन है, एक तो Kay Cee Energy का IPO, दूसरा है कौशल्या लॉजिस्टिक्स का IPO. दोनों की डिमांड अच्छी चल रही है। GMP जो चल रही है Kay Cee Energy की 111% के आसपास, कौशल्या लॉजिस्टिक्स की 73% के आसपास। और मिनिमम जो मेरा क्राइटेरिया रहता है मिनिमम SME IPOs के अंदर 60 से 70% GMP हो तो ही मैं सोचता हूं अप्लाई करने के लिए या डिटेल्स के लिए। बाकी हाँ डिमांड आ जाती है तो मैं बता देता हूँ जानकारी वगैरह, पर ज़्यादातर मेरा क्राइटेरिया मिनिमम 70% होना ही चाहिए। तो अभी ये दोनों IPOs ओपन है। अभी इस वीडियो के अंदर हम एक का ही रिव्यू करेंगे, ठीक है, Kay Cee Energy का, और बाकी जो कौशल्या लॉजिस्टिक्स है उनका उसका मैं जो रिव्यू है कल की तारीख में आपको बता दूंगा। वैसे कौशल्या लॉजिस्टिक्स की भी अच्छी डिमांड है 73% के आसपास की, पचपन रुपए पर शेयर, 1600 शेयर्स का लॉट है, अट्ठासी हजार रुपए जैसा एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा देखने को मिल रहा है। बाकी देखिए दोस्तों GMP के पूरे भरोसे नहीं रहना चाहिए। तो Kay Cee Energy 28 दिसंबर से 2 जनवरी के बीच में ओपन रहेगा, कौशल्या लॉजिस्टिक्स 29 दिसंबर से 3 जनवरी के बीच में ओपन रहेगा। तो Kay Cee Energy का हम रिव्यू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे GMP, फिर कंपनी की details, IPO details, financial fundamentals और अंत में जानेंगे अप्लाई करना है नहीं करना चाहिए। देखिए दोस्तों मैं सारे चीज़ें आपको बताऊंगा, पॉजिटिव्स नेगेटिव्स, बट डिसीजन आपको अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के ही लेना है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram, Instagram और Free में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले Kay Cee Energy and Infra Limited की जो GMP चल रही है 111% के आसपास की, मतलब साठ रुपए पर शेयर, 2000 शेयर्स का लॉट है, एक लाख बीस हजार रुपए जैसा एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा देखने को मिल रहा है, परसेंटेज वाइज 111%। और देखिए दोस्तों GMP फेक हो सकती है, मैनिपुलेट हो सकती है, तो इसके पूरे भरोसे नहीं रहें, सारी चीज़ें देखें, फाइनेंशियल्स, फंडामेंटल्स, कंपनी क्या करती है, सेक्टर, उसके बाद अप्लाई करने का डिसीजन बनाएं।
फिर इस IPO की डिटेल्स के बारे में बात करें तो 28 दिसंबर से लेकर 2 जनवरी के बीच में ये IPO ओपन रहेगा। प्राइस बैंड रखा गया है इक्यावन रुपए से लेकर चौवन रुपए के बीच में। 2000 शेयर्स का ये लॉट है और इसका टोटल इश्यू साइज है पंद्रह पॉइंट तिरानवे करोड़ रुपए। इतना पैसा ये जुटाएगी और पूरा का पूरा फ्रेश इश्यू है। ये कंपनी के लिए ग्रोथ के लिए पैसा काम आता है, पर ये कंपनी काम में लेगी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के अंदर, मतलब उधारी चुकाने के अंदर काम नहीं आएगा, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के अंदर काम आएगा, जो भी जरूरतें हैं वर्किंग कैपिटल के लिए। और इसकी लिस्टिंग डेट है 5 जनवरी को। 5 जनवरी को ये शेयर मार्केट के अंदर लिस्ट हो जाएगा। ये हो गई पूरी IPO की डिटेल्स। अब इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में जानते हैं, कंपनी क्या काम करती है। देखिए दोस्तों, ये कंपनी 2015 के अंदर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनी थी, ठीक है, पर इनकॉर्पोरेट कब हुई थी? इसका काम चालू हुआ था 1996 के अंदर, उन्नीस सौ छियानवे के अंदर। करीब करीब 27 साल पुरानी कंपनी है, अपने सेक्टर के अंदर काफी एक्सपीरियंस है। ये मैंने इसकी वेबसाइट पर जाकर ही जानकारी ली है, बाकी सारी जानकारी भी आप देख सकते हैं। मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं है, जो वेबसाइट पर डेटा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये कंपनी करती है ईपीसी का काम, मतलब इंजीनियरिंग, प्रोक्योरमेंट और कंस्ट्रक्शन, मतलब सर्विसेज वगैरह देती है। जो भी गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स होते हैं, अदर कंपनी, कंस्ट्रक्शन कंपनी के जो भी प्रोजेक्ट्स होते हैं, उनको ये सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है। ज़्यादातर ये इसका काम है इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड। उसमें से इसका मेन कस्टमर जो बात करें, राजस्थान विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड, ये इसका मुख्य कस्टमर है। तो ये कंपनी क्या है कि ट्रांसमिशन लाइन टावर ये मतलब लगा के देती है, अंडरग्राउंड केबल्स लगा के देती है, मोनोपोल मतलब ये जो खंबे होते हैं वो लगा के देती है, सब स्टेशन वगैरह बना के देती है। ये इसकी वेबसाइट पर जो सारी जानकारी है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो काम बढ़िया नजर आ रहा है, मतलब सदाबहार काम नजर आ रहा है, मतलब ये सर्विसेज से रिलेटेड काम है और इसकी डिमांड हमेशा रहती है। मुख्य कस्टमर राजस्थान राज्य विद्युत प्रसारण निगम limited, power grid, Larsen and Toubro मतलब L and T, wonder cement और भी काफ़ी सारी छोटी मोटी कंपनियां या कंस्ट्रक्शन कंपनीज इसकी कस्टमर्स हैं। तो बढ़िया कस्टमर बेस है, यहाँ तक तो काम वगैरह बढ़िया नजर आ रहा है। सर्विसेज से रिलेटेड है तो डिमांड रहेगी। फिर इसके फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स देखते हैं तो 2021 से 2023 तक इसके फाइनेंशियल्स दिए गए हैं। एसेट्स इसके साल दर साल बढ़े हैं। अभी इसके हाथ में जो एसेट्स है 83 करोड़ रुपीस के, और इसका रेवेन्यू 2021 से 2023 में 35 करोड़ से करीब करीब इकसठ, सिक्सटी वन करोड़ रुपीस हो गया है। तो ये भी अच्छी ग्रोथ है। और इसका प्रॉफिट एक पॉइंट सत्तासी करोड़ मतलब 2021 के अंदर, और अभी 5.50 करोड़ रुपए हो गया है 2023 के अंदर। अच्छी ग्रोथ है। ये रेवेन्यू जो है आप साइड में देख सकते हैं लाख में दिया हुआ है, मैं आपको करोड़ में बता रहा हूँ कन्वर्ट करके। तो इसके प्रॉफिट मार्जिन 10% से कम के निकल कर आते हैं, थोड़े से ज़्यादा होने चाहिए, सर्विसेज वगैरह देती है तो, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, सर्विसेज प्रोवाइड करवाने का काम है, तो मार्जिन थोड़े से ज़्यादा होने चाहिए। फिर इसकी नेटवर्थ साल दर साल बढ़ी है। इसके हाथ में रिजर्व कैश है बाईस पॉइंट सत्तासी करोड़ रुपए का, और साल दर साल इसके ऊपर उधारी मतलब डेट भी बढ़ा है, 24 करोड़ रुपए की उधारी है। ये थोड़ी सी ज़्यादा है, कम होनी चाहिए। और IPO से जो पैसे जुटाएगी उससे कोई भी उधारी चुकाने के अंदर पैसा काम नहीं आएगा, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के अंदर काम आएगा। तो थोड़ा बहुत उधारी चुकाने के अंदर पैसा काम में लेना चाहिए था। हालांकि रिजर्व कैश है, इसके प्रॉफिट मार्जिन ठीक है, उस हिसाब से देखा जाए तो मतलब कंपनी को ऐसी दिक्कत नहीं आने वाली है और आनी नहीं चाहिए, पर ये डेट थोड़ा ज़्यादा है, ये मुझे सबसे नेगेटिव पॉइंट लगी इस IPO के लिए। और इसका पी है सात पॉइंट उनसाठ का। तो अगर इसके पीयर कंपिटिटर्स देखिए, विवियाना पावर, केईसी, इन दोनों से काफ़ी बड़ी कंपनी है रेवेन्यू जनरेट करने के मामले में और उनसे पीई के मामले में काफ़ी सही वैल्यूएशन पर आई है। विवियाना का अगर पीई देखें तो 24 का है, केईसी का देखें तो 96 का निकल कर आता है। उस हिसाब से काफ़ी सही वैल्यूएशन है, सात पॉइंट उनसाठ वैल्यूएशन बराबर है। ये सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट लगा इस मुझे कंपनी का। आर ओ ई है पच्चीस परसेंट की, आर ओ सी है बाईस परसेंट की, ये भी अच्छी है, पंद्रह परसेंट से ऊपर की है। तो ये हो गए इसके फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स। फाइनेंशियली और फंडामेंटली ठीक नजर आ रही है। फाइनेंशियली एक दिक्कत है, डेट थोड़ा ज़्यादा है, वो कम होना चाहिए। अब मेन सवाल ये आता है कि क्या इस IPO में अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। उससे पहले दोस्तों आपके पास डीमेट अकाउंट वगैरह नहीं है, बिल्कुल फ्री में डीमेट अकाउंट खुलवाने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। ओवरऑल देखें, ओवरऑल कंपनी अच्छी नजर आ रही है, पॉजिटिव्स अच्छे हैं, सेक्टर बढ़िया है, फाइनेंशियली ठीक है, पर इसके ऊपर डेट ज़्यादा है। बाकी पी वाइज सही वैल्यूएशंस पर है, आर ओ ई आर ओ सी अच्छी है, तो ये सारे फैक्टर्स अच्छे नजर आ रहे हैं। नेगेटिव पॉइंट क्या है, डेट सबसे ज़्यादा है, डेट ज़्यादा है और डेट टू इक्विटी रेशियो एक से ज़्यादा है, ये भी नेगेटिव है। ओवरऑल बाकी इस चीज़ के अलावा और कोई भी नेगेटिव ज़्यादा नज़र नहीं आए, ओवरऑल ठीक कंपनी है नज़र आ रही है। बाकी देखिए दोस्तों, डिसीजन आप अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के बनाएं। अभी डिमांड ठीक चल रही है, बाकी सारे फैक्टर्स ये चीज़ें ध्यान में रखते हुए उस बेसिस पर आप डिसीजन बनाएं। आप लोग क्या करेंगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफ़ी पसंद आएगी, हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।